हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। भारतीय रेलवे से बारिश में सफ़र करने का अनुभव ही कुछ अलग होता है और कभी-कभी ज़्यादा बारिश होने के कारण पटरियों पर पानी भर जाता है, जिसके कारण रेल यातायात में बहुत तकलीफें होने लगती हैं। तो आज के इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि रेलवे ट्रैक पर पानी भर जाने के बाद भी ड्राइवर कैसे ट्रेन चला लेते हैं, क्या इसमें कोई रिस्क नहीं रहता। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लेटेस्ट वीडियोस देखते रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और दिल्ली में इस तरह की परिस्थितियां हर बारिश में आती हैं, दूसरी जगह भी आ सकती हैं। ट्रैक के ऊपर 4 से 6 इंच पानी रहे तो ट्रेनों को सीमित गति से चलाया जाता है। ट्रैक बदलने के लिए जो पॉइंट्स होते हैं उन्हें मैनुअली क्लैंप करके ताला लगा दिया जाता है और फिर ट्रेन बिना लाइन बदले सीधे सीधे चलती रहती है। सीधे सीधे से मतलब लोकल लाइन वाली ट्रेन स्लो लाइन पर ही चलेगी और फास्ट लाइन वाली ट्रेन फास्ट लाइन पर ही चलेगी। पानी भरने से ट्रैक सर्किट फेल हो जाते हैं तो मेन सिग्नल फेल हो जाते हैं, लेकिन ऑटोमेटिक सिग्नलिंग में हर मेन सिग्नल के पोस्ट पर एक ए मार्कर सिग्नल लगा रहता है और ट्रेनें उसी को देखकर 15 किलोमीटर की गति से चलती हैं। जैसा कि इस तस्वीर में आप इस सिग्नल को भी देख सकते हैं। मेन सिग्नल के नीचे जो ए लेटर दिख रहा है वही ए मार्कर सिग्नल है। इसी को देखकर ट्रेन चलती है। इसमें कोई रिस्क नहीं है क्योंकि ट्रेन 15 किलोमीटर की गति से चलती है। हम आशा करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि रेलवे ट्रैक पर पानी भर जाने के बाद भी ड्राइवर कैसे ट्रेन चला लेते हैं। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भारतीय रेलवे से जुड़ी सभी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।